हेलो बुद मोर्निंग और वन्स अगें एबरीबडी वेल्कम बाक तो चैनल इस दॉम रानाव आज हम कवर करने वाले हैं में टो लाइन नाइन जो के शुरू होती है दाइसर इस से और कतम होती है मेरा भाहिंदर याने शुबाशंदर वो स्टेडियम के एट स्टेशन जाते है शुरूवाती है दाइसर इसर पांडो रंगवाडी निरागाव शिवाजी जाउप साई बाबानगर मेधित्यानगर भगत सिंगाईडन मैक्सिस मॉल शुबाशंदर वो स्टेडियम लेफ लेते ही हम एंटर करते हैं मेरा भाहिंदर इरिया में और यहां से चिद्रपति शिवाजी महाराज की दर्शन लेकि हम अपना वीडियो स्टार्ट करेंगे दैसर इस्ट कवर करती है लाइन सेवन अन लाइन टू को जोकी एलेवेट करती है लाइन सेवन लाइन टू को तो मैंने इस लाइन पर थोड़ा ज्यादा काम एक्सपेक किया था मुझे लागा था कि यहां पर एटलिस बेस डालके पीलर डालने का काम तो शुरू कर दिया गया हो पर यहां पर कुछ भी काम नहीं दिख रहा है राइट चैड पर हाला कि यह वाली लाइन जो है मैं कवर करके इसको खतम करके आपको अपडेट कर दूँ पर यहां पर तो कुछ भी काम फिलाल नहीं दिख रहा है इसको और तीन से चार साल लगेंगे तो कि यहां पर बेस काम जो है वो भी अभी तक शुरू नहीं हुआ है मैं मेट्रो लाइन नाइन का काम जेकुम और इंफ जिसे के आप राइट सेट पर देख सकते हैं कि बैरिकेट्स टो टाल दिये गए पर फिलाल काम बिल्कुल भी शुरू नहीं है अगर अब गोराई बीच पिकसी रिसोर्ट बाय रूट जाना चाहते है तो यह रूट आपको स्ट्रेट लेकर जाएगा गोराई बीच ना राइट से विक ब्रीज आएगा तो वहां से आपको लेफ्ट लेना है फिर स्ट्रेट स्ट्रेट लेकर आपको गोराई बीच का रस्ता मिलें जिसे प्रेट अश्ट्रेट में जाना कि अपने पहले वीडियो में देखा होगा कि 70 तो 80 परसिंट का हो चुका है कोई कुछ जग पर तो stations डलके काज डालने का काम चालू कर दिया है कोई कुछ जग पर pillar डलके base stations डालने का काम चालू है पर यहाँ पर फिलाल कुछ भी हमें ऐसा दिखने रहा है इसको और time लगने वाला है complete लेट है मैंने का पहले कि यह लाइन भी को शुरू नहीं की गहीं अभी तरन्यान पर खुछ क्रांव नहीं दिख रहा है बिलकुल थंडा है सिफ बैरिकेस डालके रखे और लिंग रखा है कि काम चालू है पर यहाँ बिल्कुल भी काम चालू नियूंए estimated था कि 2022 तक ये वाला काम भी हो जाए पर मुझे लग रहा है कि तीन से चार साल इसको और लगेंगे जिसे सबसे यहां पर काम चल रहा है मेरा रोड बाहिंदर की अपने एक अलग स्टोरी एक जगमाने पर ये पूरी जगव वीरान हुआ करती थी और आज यहां पर देखेंगे तो बहुत सारे हब्स बहुत सारे मॉल स्कूल्स कॉलेजेस रेस्टरांस पॉब्स सब कुछ आ चुका है तो एक बहुत बड़ा अगर जैसे कह सकते हैं में बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स हो चुका है तो अगरे में जैसे आपको बहुत ज़ाड दिखरे होंगे एक लाइन स्ट्रेट जो मैट्रो लाइन के लिए जाती है वहां पर बहुत सारी ज़ाड है अनफोर्चुनेटली जब मेट्रो का काम परपर चालो होगा तो यह वाले जाड़ पता नहीं काट दिया जाएंगे या इनको कहीं और रांस्परांड किया जाएगा मेरी सबसे तो इनको कट किया जाएगो कि थोड़े गुरून थोड़े बड़े हुए जाड तो लाइन जैसे कि कह सकते है लाइन से जो शुरू होता है अन्देरी फिर खताम होता है टोल्स मेरा भाहिंदर 14 किलोमेटर लॉंग लाइन है जो मतलब 14 किलोमेटर लॉंग राउट है तो अमिशा की तरह मैं 7 o'clock को निकलने वाला था पर वापस उट्टे-उट्टे थोड़ा टाइम लगया क्योंकि मुम्बै में थोड़ी जादा थंडी शुरू हो गई है सुबह के टाम भी फील होती है बाकी टाम भी रात को फील होती है तो फिर आज में थोड़ा उट्ट झाल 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 लाइन टू है जिसे की फिर इवेस वीडियो में अपने देखा कि सिफ शास्त्री नगर तक मैंने कवर किया है हाला कि वह लाइन बहुत बड़ी है मांधकुर्द मंडली तक जाती है यह सेटेडे तो मैं कवर करने ही पाँ कि घर पे पूजा है तो सोचराओं कि संडे सुबे 6 o'clock को ही उठके चला जाओं तो कि वह लाइन बहुत बड़ी है वहां का रोड भी बहुत नैरो है और फिर 7 o'clock 8 o'clock के बाद महां पे बहुत ट्राफिक हो जाता है तो सोचराओं कि वन शॉट में उसको पूरा कवर करके टू-टू पार्ट्स में आपको वीडियो लेके आके दिर यह वाले लाइन के बाद मुझे वड़ाला कासर वड़ावली से लेके सेंट्रल लाइन भी कवर करना है तो फिलाल वेस्टन लाइन को कवर करते करते हैं छोड़ा मुझे टाइम लग गया क्योंकि मुझे ओफिस का काम भी रहता है ओफिस से घहरा आके फिर एडिट भी करना पड़ता है तो सोचराओं कि अगले वाले जो विकेंड में आने वाला विकेंड रहेगा वो उसमें में सेंट्रल लाइन थोड़ा ज्यादा कवर करके वो वीडियो भी आपके लिए अपडेट करते हैं जो इंफर्मिशन आफ फिलाल स्क्रीन पर देख रहे हैं वो हमें हमारे प्रिवेस वीडियो के कमेंट सेक्षन में टुर्थ विन करके नाम की उसर नेम से मिली है तो बिग थैंक्स टु डैट गया क्योंकि उनको मैंने कहा था कि ये इंफर्मिशन में नेक्स वीडियो में जरूर अप्डेट करोंगा तो अब यहां से हम सरकल से राइड लेंगे और घर के लिए वापस निकलेंगे याकिन मुंबए के लिए वापस निकलेंगे इसे के साथ आज का हमारे वीडियो यहीं खतम होता है आप बताएए आपको यह वीडियो कैसा लागा अगर आपके प दाउम रना टेक केर की फसलिंग की राइडिंग और बीसेफ बाई